नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। अयोध्या में एयरपोर्ट का काम पूरा, नवंबर से उड़ानें शुरू। तेरह को इंदौर आएँगे योगी आदित्यनाथ, विभिन्न कार्यक्रमों में शामिल होंगे। ग्वालियर में बोले शिवराज, लाडली बहना मध्य प्रदेश की महिलाओं का जीवन स्तर सुधारने का आंदोलन। नए कॉरिडोर से भारत से यूरोप जाने वाले कार्गो का 40 प्रतिशत समय बचेगा। मोरक्को के भूकंप में मरने वालों की संख्या 2000 पार। ईरान में अमीनी की बरसी से पहले हिंसक प्रदर्शन। स्वीडन में शिक्षकों ने बंद किया टैबलेट से पढ़ाना। यूक्रेन में रूस ने 32 ड्रोन से कीव पर हमला किया। एयर चाइना के चार साल पुराने विमान के इंजन में आग, नौ घायल। यूनिवर्सिटी के एसओएस ने दिया सम्मान। लंदन में Javed Akhtar doctor of literature की उपाधि से सम्मानित। पाकिस्तान में चुनाव को लेकर जरदारी बिलावल आमने सामने। टीडीपी प्रमुख चंद्रबाबू नायडू को कोर्ट में चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेजा। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।